हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है रफी और स्वागत है आपका हमारे चैनल वाइट है डेविल में आज मैं आपको टेलिग्राम से रिलेटेड एक ट्रिक बताऊंगा वैसे तो आजकल हर किसी के पास वाटसाप एकाउंट होता है लेकिन पर्सनली मुझे वाटसाप से जादा टेलिग्राम पसंद है इसका रीजन ये है के टेलिग्राम में आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं जो के वाटसाप पे नहीं है और टेलिग्राम पे आपको कोई भी कंटेंट सेर्च करने पे मिल जाता है जैसे के latest movies, web series, software, apps, tutorials and बहुत सारा content अगर आपके पास telegram है तो आपको पता होगा कि mobile telegram पे आप multiple accounts create कर सकते हैं शायद आपको ये भी पता होगा कि telegram का windows version भी आता है लेकिन windows के telegram में आप सिर्फ एक account ही use कर सकते हो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप windows में multiple telegram accounts कैसे बना सकते हैं ये है मेरा main telegram account अब अगर मुझे कोई और number से account बनाना है तो मैं windows telegram में दूसरा account नहीं बना सकता हूँ क्योंकि यहाँ मुझे add account का option नहीं है जो के mobile telegram में होता है इसके लिए आपको इस path में navigate करना है और यहाँ telegram desktop folder को open करना है और सभी files को copy करना है except t data folder इस t data folder को copy नहीं करना है अब आप back जाएं और यहाँ आपको एक नया folder create करना है मैं यहाँ new folder का name देता हूँ telegram second अब इस folder में मैं उस copy किये हुए data को paste कर देता हूँ अब मैं telegram application का shortcut desktop पे बना लेता हूँ और उसे कोई भी name देता हूँ जैसे के telegram second और अगर आप इस telegram को open करोगे तो आपको यह register करने के लिए कहेगा जो आप किसी भी second number से register कर सकते हो इस तरह आप अपने windows पे multiple telegram accounts बना सकते हो अगर आपके पास telegram installed है तो आप हमारे telegram channel को join कर लें telegram पे white hat devil search करें या फिर description में दिये हुए link से join कर लें आपको अगर यह video पसंद आया है तो इसे like करें और share करें और अगर आप हमारे channel पे नए हैं तो और ऐसी videos देखने के लिए हमें subscribe कर लें